क्या आपका डेबिट कार्ड ब्लॉक हो गया है? अगर आपका डेबिट कार्ड ब्लॉक हो गया है, इसके वजह से आप मेरे वीडियो पर है तो आपने बिल्कुल सही जगह चुना है, क्योंकि आज मैं इस वीडियो पे आपको बताऊंगा कि कैसे आप बड़े ही आसानी से अपना डेबिट कार्ड को अनब्लॉक कर सकते हो। और आपको ना तो कोई बैंक में जाने का ज़रूरत है, ना तो किसी एप्लीकेशन करने का भी ज़रूरत है। आप खुद से ही अपना डेबिट कार्ड फिर से अनब्लॉक करके बड़े ही आसानी से उसे दोबारा यूज़ कर पाएंगे।
Please do subscribe Apexatalk and click the bell icon for latest update.
Hello guys, मेरा नाम है Amit, welcome back to my channel Apexatalk. Guys, banking A to Z के इस वीडियो में आज हम बात करेंगे अगर आपका डेबिट कार्ड ब्लॉक हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको क्या करके उस डेबिट कार्ड को अनब्लॉक करना पड़ेगा, आपको क्या बैंक में जाना होगा, आपको क्या एप्लीकेशन भरना होगा, आपको क्या कस्टमर केयर पे कॉल करना होगा, या फिर आपको मैसेज करके आपका कार्ड को अनब्लॉक करना होगा। गाइस, ये वीडियो बनाने से पहले मैंने यूट्यूब पर गया और सर्च किया how to unblock your debit card. Guys, वहाँ पर काफ़ी सारे वीडियो तो है, लेकिन किसी ने भी जो बेसिक इंफॉर्मेशन है वो आपको नहीं बताया, किसी ने भी आपको जो आसान सा तरीका होता है वो नहीं बताया। बहुत सारे तरीका बताया जिसमें बहुत सारे टाइम लगता है, जिसमें आपको बैंक में भी जाना पड़ता है। लेकिन आज मैं इस वीडियो पे आपको बताऊंगा, ना तो फिर आपको बैंक में जाना पड़ेगा, ना तो आपको कुछ एप्लीकेशन करना पड़ेगा, आप खुद से ही बड़े ही आसान तरीके से आप अपने डेबिट कार्ड को अनब्लॉक कर पाएंगे। गाइस, डेबिट कार्ड को अनब्लॉक करने का तरीका जानने से पहले आपको यह जानना होगा कि डेबिट कार्ड कैसे ब्लॉक होता है। अगर आपका डेबिट कार्ड ब्लॉक हो गया है तो वो या तो फिर टेम्पोररी ब्लॉक होगा या तो फिर परमानेंट ब्लॉक होगा। तो आपको पहले ये जानना होगा कि टेम्पोररी ब्लॉक क्या होता है और परमानेंट ब्लॉक क्या होता है। गाइस, अगर आपने एटीएम मशीन पे जाके एटीएम का पिन नंबर तीन बार गलत डालते हो तो फिर आपका जो कार्ड है वो ऑटोमेटिकली टेम्पोररी ब्लॉक हो जाता है। अगर आपने ऑनलाइन कुछ खरीदारी कर रहे हो, उस टाइम आपने आपका डेबिट कार्ड का पूरा डिटेल्स डाल दिया और डेबिट कार्ड का पिन आपने गलत डाल दिया, फिर आपका कार्ड टेम्पोररी ब्लॉक होता है। अगर आपने नेट बैंकिंग में लॉगिन करने के टाइम नेट बैंकिंग का पासवर्ड भी आपने तीन बार गलत डालते हो, फिर भी आपका कार्ड टेम्पोररी ब्लॉक हो जाता है। अगर आपने पेमेंट करने के टाइम आपके पास जो ओ टी पी आता है वो ओ टी पी आप तीन बार गलत डाल देते हो, फिर आपका कार्ड टेम्पोररी ब्लॉक हो जाता है। गाइस, ये सब अगर आपके साथ होता है तो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा आपका कार्ड परमानेंट ब्लॉक नहीं हुआ है, आपका कार्ड सिर्फ टेम्पोररी ब्लॉक होता है। और टेम्पोररी ब्लॉक का जो टाइम है वो है चौबीस आवर्स। अगर आपने ऐसा कुछ किया और आपका कार्ड टेम्पोररी ब्लॉक हो गया, आपके पास मैसेज आ जाता है your card is block, तो आपको चौबीस आवर्स वेट करना होगा। गाइस, आपका कार्ड सिर्फ और सिर्फ चौबीस आवर्स के लिए ही ब्लॉक होता है, ये परमानेंट ब्लॉक नहीं है। तो अगर आपकी खुद की गलती के वजह से आपका कार्ड ब्लॉक हो जाता है तो आपको ध्यान में रखना होगा वो परमानेंट ब्लॉक नहीं होता है, वो टेम्पोररी ब्लॉक होता है। अगर आपका कार्ड टेम्पोररी ब्लॉक हो जाता है तो आपको कुछ परेशान होने का ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, आपको कुछ करने का ज़रूरत नहीं, आपको सिर्फ चौबीस आवर्स वेट करना होगा। चौबीस आवर्स के बाद वो ऑटोमेटिकली अनब्लॉक हो जाएगा। ना तो आपको बैंक में जाके फॉर्म भरना पड़ेगा, ना तो आपको एप्लीकेशन करना होगा, ना तो आपको कस्टमर केयर में कॉल करके परेशान होना पड़ेगा। आपका कार्ड ऑटोमेटिकली अनब्लॉक हो जाएगा। जिस टाइम आपका कार्ड ब्लॉक हुआ था ठीक उसके नेक्स्ट दिन उसी टाइम के बाद वो कार्ड ऑटोमेटिकली अनब्लॉक हो जाएगा। तो टेम्पोररी ब्लॉक जो होता है वो सिर्फ चौबीस आवर्स के लिए होता है। लेकिन अगर आपका कार्ड परमानेंटली ब्लॉक हो गया है, परमानेंटली ब्लॉक कैसे होता है वो आपको पहले जानना होगा। अगर गाइज आपके अकाउंट में कुछ फ्रॉड ट्रांजैक्शन हुआ है और आपके पास एक मैसेज आ गया है कि आपने ये ट्रांजैक्शन अगर नहीं किया है तो प्लीज़ इस नंबर पे आपने मिस कॉल दीजिए या तो फिर इस नंबर पे आपने एस एम एस कर दीजिए, तो वो अगर आप करते हैं तो आपका कार्ड परमानेंट ब्लॉक हो जाता है। या तो फिर आपका कार्ड अगर खो गया है या तो फिर आपका कार्ड डैमेज हो गया है और आपने कस्टमर केयर में कॉल करके बोला है कि प्लीज़ मेरा कार्ड खो गया है तो प्लीज़ सर कि मैम मेरा कार्ड को आप ब्लॉक कर दीजिए, तो वो लोग उस कार्ड को परमानेंटली ब्लॉक कर देता है। या तो फिर आप अगर बैंक में जाके एप्लीकेशन करते हैं कि मेरा कार्ड को आपने ब्लॉक कीजिए तो वो लोग परमानेंटली ब्लॉक करते हैं। लेकिन अगर आपने ऐसा कुछ नहीं किया फिर भी आपका कार्ड ब्लॉक हो गया तो आपको ये ध्यान में रखना होगा आपका कार्ड परमानेंटली ब्लॉक नहीं हुआ, आपका कार्ड टेम्पररी ब्लॉक हो गया है, जो कि after twenty four hours automatically unblock हो जाएगा। अगर आपका कार्ड टेम्पररी ब्लॉक है और आपको उसे अनब्लॉक करनी है तो आपको ना तो बैंक में जाना पड़ेगा ना कुछ आपको एप्लीकेशन करना पड़ेगा। सिर्फ आप एक कस्टमर केयर पे कॉल कीजिए। कॉल करके जो कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव है उनसे भी आप बात कर सकते हैं, या तो फिर हर एक बैंक का कस्टमर केयर पे अभी कॉल लगाने के बाद आपको ये ऑप्शन दिया जाता है कि अगर आपको आपकी डेबिट कार्ड को अनब्लॉक या ब्लॉक करनी है तो ये प्रेस कीजिए। तो आप सिर्फ वो नंबर प्रेस करके ही आपका खुद का कार्ड आप अनब्लॉक कर पाएंगे। गाइस मैक्सिमम केस में ये होता है कि आपने आपका जो पिन नंबर है एटीएम का वो आपने गलत डाल दिया, इसके वजह से आपका कार्ड हो जाता है ब्लॉक और आप हो जाते हो परेशान। गाइस मैं एक चीज़ आपको सजेस्ट करूंगा कि आपका जो डेबिट कार्ड है, किसी भी बैंक का अगर आपके पास कार्ड है तो उस कार्ड का एक ही पिन नंबर आप रखिए। अगर आपके पास दो तीन बैंक का कार्ड है तो दो तीन बैंक का कार्ड का जो पिन नंबर है वो आप सेम डाल दीजिए, सेम पिन आप बनवा लीजिए। इससे क्या होगा, आप कभी नहीं भूलेंगे कि आपका पिन नंबर क्या है। अगर आपका चार पांच बैंक में अकाउंट है और आप आपने चार पांच अलग अलग पिन नंबर सेट करके रखा है तो इससे क्या होता है, आपको भूलने का चांसेस बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए अगर आप जब एटीएम से कुछ ट्रांजैक्शन करते हैं तो हो सकता है एक बार दो बार आपने गलत डाल दिया, फिर आपका कार्ड हो जाता है ब्लॉक और आपको परेशानी का सामना करना होता है। तो नेक्स्ट टाइम अगर आपका कार्ड ब्लॉक हो जाता है तो आप चौबीस आवर्स वेट कीजिए। अगर आपका कार्ड नहीं अनब्लॉक होता है तो फिर आप कस्टमर केयर पे कॉल लगाइए और आपने उसे बोलिए कि सर कि मैडम मेरे कार्ड को प्लीज़ अब अनब्लॉक कर दीजिए। और आपको ना बैंक में जाने का कुछ ज़रूरत है, ना आपको कुछ एप्लीकेशन करने का ज़रूरत है। प्लीज़ आप ये ध्यान में रखिएगा कि कार्ड दो तरह के ब्लॉक होता है, एक तो आपका परमानेंट ब्लॉक, एक तो आपका टेम्पोररी ब्लॉक। अगर टेम्पोररी ब्लॉक होता है आपको कुछ करने का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ट्वेंटी फोर आवर्स आप वेट कीजिए। गाइज आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपका कार्ड ब्लॉक हो जाता है तो आपको उसे कैसे अनब्लॉक करनी है और क्या करना होगा। गाइज बिल्कुल परेशान मत होइएगा क्योंकि आपका कार्ड है और वो बिल्कुल सुरक्षित है, आपको कुछ टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। बैंकिंग का जो सिक्योरिटी सिस्टम होता है वो बहुत ही अच्छा होता है। अगर आपने कुछ गलत किया है आपके कार्ड के साथ, आपने गलत पिन नंबर डाल दिया, आपने गलत ओ टी पी डाल दिया, तुरंत वो कार्ड आपका टेम्पोररी ब्लॉक हो जाता है। अगर आपका कार्ड खो भी गया है और किसी ने उसे ट्राई किया है कि कोई भी पिन डाल के कार्ड को खोलने का ट्राई किया, कार्ड से पैसा निकालने का ट्राई किया, तो आपका कार्ड ऑटोमेटिकली ब्लॉक हो जाता है। बैंकिंग सिस्टम ऐसा ही है, आप सबका अकाउंट सुरक्षित है, आप सबका जो पैसा है, मेहनत किया हुआ पैसा जो आप बैंक में रखते हैं वो भी सुरक्षित है। तो बिल्कुल आपको टेंशन लेने का कोई ज़रूरत नहीं है। अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में बताना, मैं उसका आंसर जरूर दूंगा। गाइस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं हर हफ्ते ऐसे वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए thank you, take care and bye.